हेलो फ्रेंड्स, मैं SP SINGH और आप देख रहे हैं SP maths channel. आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि किसी भी फ़ैक्टोरियल में शून्यों की संख्या कितनी होती है। साथ में हम बताएंगे कि अगर ये सम संख्या है यानी सम संख्याओं का गुणनफल है तो उसमें शून्यों की संख्या कितनी होगी, और जो विषम संख्याओं का गुणनफल होगा तो उसमें शून्यों की संख्या कितनी होगी। और अगर इस तरह की संख्या हमें दे रखी है यानी कि पंद्रह गुणा तेरह यानी वर्ग प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का गुणनफल दे रखा तो उसमें शून्यों की संख्या, और क्यूब दे रखा है या फाइव दे रखा है या सिक्स कुछ भी दिया हो तो उसमें शून्यों की संख्या हम किस प्रकार से निकालते हैं। तो चलिए हम करते हैं आज की वीडियो को स्टार्ट। और आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहेंगे, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जो लाल रंग का बटन है इसे दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और बराबर में एक घंटी का बटन भी है इसको भी दबा दीजिए। इससे क्या होगा, जो नई वीडियो होगी उसकी नोटिफिकेशन आपको समय से मिल जाएगी। वीडियो के अंत में अगर आप हमारी वीडियो को लाइक करें तो उसको लाइक का बटन अवश्य दबा दीजिए। तो चलिए करते हैं अब हम वीडियो को स्टार्ट। देखिए, अब हम सबसे पहले आपको बताएंगे कि फ़ैक्टोरियल वाली संख्या में किस प्रकार से हम शून्यों की संख्या निकालते हैं। तो जैसे यहाँ पर देखिए आपको दिख रहा होगा कि पाँच फ़ैक्टोरियल, बीस फ़ैक्टोरियल, सौ फ़ैक्टोरियल, पाँच सौ फ़ैक्टोरियल में शून्यों की संख्या ज्ञात करनी है। तो बहुत आसान है, बस आपको करना क्या है, जैसे मान लीजिए फाइव फ़ैक्टोरियल में हमें शून्यों की संख्या निकालनी है, तो फाइव फ़ैक्टोरियल में शून्यों की संख्या निकालने के लिए आपको बस करना ये है कि जो भी नंबर दिया है उसको फाइव से डिवाइड करना है, और डिवाइड करने के बाद जो भी संख्या आएगी तो वही कहलाएगी शून्यों की संख्या। तो पाँच फ़ैक्टोरियल में शून्यों की संख्या कितनी हो गई, एक। अब इसी तरह से मैं अब और बात करता हूँ कि फ़ैक्टोरियल बीस में देखिए शून्यों की संख्या कितनी होगी। तो फ़ैक्टोरियल बीस में शून्यों की संख्या कितनी होगी, तो इससे पहले मैं आपको ये भी बता दूं फ़ैक्टोरियल का मतलब क्या है। जैसे यहाँ पे फाइव फ़ैक्टोरियल, तो फाइव फ़ैक्टोरियल का मतलब होता है पाँच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक। तो ये क्वेश्चन इस तरह से भी आ सकता है कि पाँच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो के गुणनफल में शून्यों की संख्या कितनी होगी, तो तब भी आपको ऐसे ही इसका आंसर देना। तो अब हम बात करते हैं बीस फ़ैक्टोरियल के। देखिए बीस फ़ैक्टोरियल में शून्यों की संख्या कितनी होगी। जैसे यहाँ पे बीस फ़ैक्टोरियल है तो बीस फ़ैक्टोरियल को हमें क्या करना, ये पाँच से भाग करना, तो पाँच से भाग देंगे आएगा चार, यानी फैक्ट शून्यों की संख्या कितनी हो गई, चार। इसी प्रकार से आप देखिए सौ है यहाँ पे, अब हम सौ में बताना शून्यों की संख्या कितनी होगी, तो सौ को भी आपको पाँच से भाग लगाना, तो ये आएगा पाँच दूनी दस और जीरो कितना आया, बीस। अब यहाँ पे जो ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर डिवाइड करने के बाद संख्या पाँच से बड़ी आती तो आपको एक बार और पाँच से भाग करना है, और पाँच से भाग करेंगे तो आएगा चार, यानी कि इसको फिर इसमें प्लस कर देना, यानी कि इसमें शून्यों की संख्या आ गई चार। अब इसी तरह मैं पाँच सौ में आपको बताने जा रहा हूँ कि पाँच सौ में कितनी शून्यों की संख्या होगी। तो रूल वही है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो पाँच सौ है उसको फाइव से डिवाइड करना है, फाइव से डिवाइड करेंगे तो आएगा हंड्रेड। अब उसके बाद फिर हंड्रेड को फिर फाइव से डिवाइड करना है, आएगा यहाँ पर देखिए पाँच दूनी दस, ट्वेंटी। उसके बाद फिर ट्वेंटी को फिर फाइव से डिवाइड करना, कितना आया होता है। ये काम तब तक करना है जब तक कि संख्या पाँच से छोटी ना आ जाए, और इन सबको जोड़ दीजिए तो शून्यों की संख्या निकल के आ जाएगी। तो सौ बीस हो गया, एक सौ बीस, एक सौ चौबीस, यानी इसमें शून्यों की संख्या कितनी हो गई एक सौ चौबीस। तो इसका आंसर आ गया एक सौ चौबीस। अब देखिए हम आगे की ओर बढ़ते हैं। आगे देखिए यहाँ पे अब आगे हम बताएंगे कि सम संख्या इसमें शून्यों की संख्या कितनी होगी। तो इसमें हम देखिए शून्यों की संख्या बताते हैं। तो सम संख्या में देखिए यहाँ पर ज़रा ध्यान देंगे तो यहाँ पे बीस, अठारह, सोलह, चार, दो हैं, यानी कि सबसे पहली संख्या बीस है। ठीक है, तो बीस सम संख्या है तो इसका मतलब इसको आधा कर दीजिए, यानी यहाँ पर आप दस संख्या मान के चलिए और दस संख्या को हम पाँच से डिवाइड करेंगे, आएगा पाँच दूनी दस, यानी कि इसमें शून्यों की संख्या कितनी हो गई दो। ठीक है, अब हम आगे चलते हैं। अब विषम संख्या की बात करते हैं। देखिए हम बताना है कि विषम संख्या इतने में शून्यों की संख्या कितनी होगी। तो आपको हम बता दें कि विषम संख्याओं का जो गुणनफल होता है वो हमेशा विषम संख्या होता है और विषम संख्या में कभी भी जीरो नहीं आता है। अगर लास्ट में जीरो आता है तो वो सम संख्या बन जाती है, क्योंकि जीरो भी एक सम संख्या है। अतः प्राकृतिक संख्याओं का में अगर विषम संख्या का गुणनफल है तो उसमें कभी भी शून्य नहीं आता है। तो क्या होगा, इसमें कभी भी शून्य नहीं आएगा, यानी कि प्राकृतिक प्राकृतिक विषम संख्याओं में कभी भी शून्य नहीं आता। ठीक है, अब चलते हैं हम देखिए अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे देखिए, अब इसमें देखिए ये भी बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। इसमें बताना है आपको कि इसमें देखिए शून्यों की संख्या कितनी है। ठीक है, तो इसमें शून्यों की संख्या बताने के लिए दो पंद्रह का स्क्वायर, चौदह का स्क्वायर, तेरह का स्क्वायर, वन के स्क्वायर में शून्यों की संख्या हमें बतानी है। तो रूल्स वही है, आपको क्या करना है, जो बड़ी संख्या है इसको उठाना है और इसको पाँच से डिवाइड लगाना है। तो पाँच से जब हम इसको भाग करेंगे तो आएगा तीन। अब आपको करना क्या है, जो भी यहाँ पे घात दे रखी है उसकी इससे मल्टीप्लाई कर देनी, बस इतना काम आपको करना। यानी इसमें शून्यों की संख्या कितनी हो गई छः। अब चलते हैं क्यूब की ओर। देखिए क्यूब का रूल भी बिल्कुल सेम यही है। अगर संख्या हमें क्यूब दे रखी है तो उसमें शून्यों की संख्या पता लगानी है। तो ये भी बहुत आसान है। जैसे मान लीजिए इसमें क्यूब है अब, ठीक है, अब हमें इसमें शून्यों की संख्या पता लगानी है। तो रूल्स वही है, सबसे बड़ी संख्या उठाइए, इसको पाँच से भाग दीजिए, पाँच से भाग देंगे आएगा चार। अब चूंकि घात यहाँ पर कितनी है तीन है, तो तीन से इसको मल्टीप्लाई करना है और ये हो गया बारह। तो इसमें शून्यों की संख्या कितनी हो गई बारह। तो आप इस प्रकार से इस तरह के क्वेश्चन को आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं। ये जो क्वेश्चन है सभी प्रतियोगिता में, लगभग काफ़ी प्रतियोगिता में पूछा जाता है। अगर आपको हमारे द्वारा बनाए गए वीडियो पसंद आई तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। अगली वीडियो तक के लिए आप एस पी मैथ चैनल पर बने रहिए। तब तक के लिए जय हिंद।